Ladies and gentlemen, 40th module of modern and premodern capitalism. मैं डिवाइड करना चाहूँगा तीन चीज़ों के अंदर। पहले तो समझ लीजिए कि प्री मॉडर्न क्या था। प्री मॉडर्न के ऊपर हमने हिस्टोरिकली बहुत चीज़ें डिस्कस कर ली। हमने देखा कि कब वेव चली थी इकोनॉमिस्ट की, कब वेव चली थी प्रीडोमिनेंट आइडियाज़ की, कब एक वेव चली जिसमें मैक्स वेबर साहब ने कहा कि हर चीज़ प्रीडोमिनेंटली है और उससे पहले ही देख लिया जाता है, जिसको आप तकदीर और कज़ा भी कहते हैं और कज़ा और तकदीर भी कहते हैं। और आ, हमारे आम तौर पे, अमूमी तौर पे हमारे इस रीजन के अंदर समझने में के लिए कहा जाता है कि तकदीर में लिखा था जी, जो कुछ हो रहा है वो होना था, जज़ा और सज़ा होनी थी। मसलन आपने गुनाह करना ही करना था और फिर आपने सवाब करना ही करना था, गुनाह पहले से लिख दिया गया था और अगर आपसे सवाब हो गया तो ये पहले से लिख दिया गया था, हमारा कोई कसूर नहीं। अगर हमने कत्ल कर दिया तो कत्ल हमारे अंदर लिख दिया गया था और ये ऐसा होना ही होना था। यह प्री मॉडर्न एरा के अंदर ऐसे खराफात और ऐसे जो मेटाफोरिक लैंग्वेज है वो यूज़ की जा सकती थी, लेकिन ऐसा होता नहीं है, ऐसा कोई आइडिया नहीं है। इंसान को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ताकतवर बनाया और प्रीडोमिनेंट का मतलब ये नहीं है कि आपसे सब कुछ पहले से लिख दिया गया, यानी आपका कत्ल लिखा नहीं गया था, ये आपके इख्तियार में था और आपने जज़ा और सज़ा के लिए अपनी एफर्ट करनी है। और अगर आने वाले वक्त के अंदर जन्नत और दोज़ख है तो इसका भी एक आइडिया है। लेकिन बहरहाल मैक्स वेबर ने इस आइडिया को जो है वो ट्रांसफॉर्म करते हुए मज़हब के ऊपर कैपिटलिस्ट कैपिटलिस्टिक आइडिया की तरफ रहे और उन्होंने कहा दुनिया के अंदर इसको प्रोडक्टिविटी से रिलेट करो। अब ये चक्कर में मत पड़ो कि तुमने आ, गलत काम करना है या सही करना है। सही ये है कि आपने इंसानों की फलाह के लिए क्या काम करना है। जो काम भी फितरत से अलग होगा वो बुरा काम होगा। मॉडर्न प्री मॉडर्न capitalism को समझने की कोशिश कीजिए जी। इससे पहले हम ये देखते हैं कि आइडिया ऑफ क्लासिक capitalism कहाँ से आता है। मैं यहाँ आपको रोक के समझाना चाहूँगा। एडम स्मिथ को 1976 के ऊपर याद कर लीजिए, ये स्कॉटिश इकोनॉमिस्ट थे और एडम स्मिथ साहब जो थे वो इकोनॉमिक डिसीजन को फ्री प्ले और सेल्फ रेगुलेटिंग मार्केट फोर्सेस की तरफ लेकर आते। एडम स्मिथ का ये बहुत, यानी बहुत सारी बातों में ये कहना था, एक तो लेबर लॉ उनका डेवलप किया, उन्होंने वेज रेट के ऊपर बात की, उन्होंने ये बात की कि जो लेबर्स हैं उनको टाइम पर आ, उनका पैसा मिलना चाहिए और फिर उनको बाकायदा शेयर मिलना चाहिए। और फिर हमारी इंडस्ट्री को ग्रो करने के लिए अगर आप इंडस्ट्रियलिस्ट, एक आदमी इंडिविजुअल जो इंडस्ट्री को बनाता है वो अगर अपनी केयर करता है, वो ज़्यादा सरमाया खाए लेकिन अपने एम्प्लॉयज़ को भी काम करे। So employer and employer relationship के ऊपर उन्होंने बहुत बात की, वेज रेट को बेहतर बनाने की बात की। लेकिन एक और बड़ी इंपॉर्टेंट बात की, कैपिटलिस्टिक आइडिया के मुताबिक जो पहले नहीं था, उन्होंने कहा कि मार्केट का रेट मार्केट डिसाइड करेगी। बड़ी इंपॉर्टेंट बात। आज के दौर में फिर से एक बड़ा प्रॉब्लम आ गया और एक थ्योरी इसके निगेशन में आई, वो ये आई क्योंकि आपको पता है कि जब हिस्टोरिक दौर के अंदर देखें तो जब चीज़ें बन रही होती हैं तो बहुत सारे मामलात होते हैं। उन्होंने कहा कि मार्केट डिसाइड नहीं करेगी क्योंकि चंद लोग ज़्यादा आ गए, हैव एंड हैव नॉट्स का कॉन्सेप्ट आना शुरू हो गया। एडम स्मिथ ने हैव एंड हैव नॉट्स नहीं पैदा की, लेकिन ये उनको आइडिया उन्होंने देखा कि जो ज़्यादा कमाएगा वो ज़्यादा रेगुलेशन डेवलप करेगा, उसकी मार्केट में से होगी, उसकी मार्केट की मार्केट इकोनॉमी के अंदर उसकी जो आइडिया, उसकी रूल्स एंड रेगुलेशन के अंदर उसकी से होगी। रूल्स एंड रेगुलेशन वो नहीं बनाएगा लेकिन रूल्स एंड रेगुलेशन से होगी। लेकिन ये आइडिया फाशिज्म की साइड पे चला गया। हो गया हो, होता क्या गया कि rules and regulation, policies and procedure, tricks and techniques के अंदर जो है ये चीज़ें ऊपर ऊपर बढ़ती चली गई। तो यहाँ पे क्लासिक आइडियाज जो हैं वो एडम स्मिथ के काफ़ी हद तक तब्दील हुए। बेसिक तो सरमायादारियत थी, उन्होंने कहा कि सरमाया को बढ़ाए, जो ज़्यादा सरमाया बढ़ाएगा वो ज़्यादा इन्वेस्ट करेगा, जितना ज़्यादा इन्वेस्ट करेगा तो आप यूँ समझ लें प्रॉक्टर एंड गैम्बल बढ़ गया, आ, बाकी कंपनीज बढ़ गई, तो भाई दस दस हज़ार प्रोडक्ट्स एक ही कंपनी की होगी तो मेरा ही सरमाया ज़्यादा होगा। फिर मैं जब ज़्यादा सरमाया होगा तो मैं इन्वेस्ट करूंगा, फिर मैं इन्वेस्टेड पोर्टफोलियो की तरफ आऊंगा रादर कि मैं एग्जीक्यूटिव वर्कर बन जाऊं, मैं इंडस्ट्री चलाने वाला नहीं रहूंगा, मैं इन्वेस्ट कर दूंगा। मैं 10, 15, 20 इकोनॉमी इंडस्ट्रीज के ऊपर चलती हुई कंपनीज के अंदर अपने शेयर डाल दूं, अपनी होर्डिंग्स डाल दूं, यानी मेरे बैंक्स भी हो, मेरे फार्मास्यूटिकल्स भी हो, मेरे एफएमसीजीज भी हो, मेरी घी की फैक्ट्री भी हो, शुगर मिल भी हो, फ्लोर मिल भी हो, तो अल्लाह महाला मेरी से भी ज़्यादा होगी। फिर पॉलिटिकल आइडियोलॉजी भी मेरी होगी, फिर मैं मिनिस्टर भी होऊंगा, और मैं जब मिनिस्टर बन जाऊंगा तो ज़्यादा ज़ाहिर सी बात है कि मैं उसकी relevant policies, procedure, rules and regulation भी बनाऊंगा। सो ये ला महाला जब आप ये आइडिया ऑफ capitalism की तरफ देखते हैं तो पावर इन्फ्लुएंस की तरफ बढ़ना शुरू हो जाते हैं। इसका रिएक्टिव थ्योरी आई थी उस दौर में, ये हुआ और वेव हुई और बहुत ज्यादा सरमायादारियत बढ़ गई। जाहिर सी बात है रोल्स रॉयस वाला था, जाहिर सी बात है पहली गाड़ी बनाने वाला, पहली साइकिल बनाने वाला, पहली प्रोडक्ट बनाने वाला, बड़े सरमायादार थे। तो हुआ क्या, चंद खानदान बड़े हो गए और बाकी खानदान जो है एम्प्लॉय स्टेटस ले गए, और फिर जो है वो मजदूरी तबका शुरू हो गया। फिर इसने माशरे में डिवाइड पैदा कर दी, अमीर, मुतवस्सत और गरीब।
और फिर अब तो खैर बहुत ही बड़ी लेयर बन गई। अब गरीब भी चार पांच किस्म के होते हैं, दरमियाने भी चार पांच किस्म के होते हैं, और इसी तरह अमीर भी बहुत चार पांच किस्म के, और रूलिंग एलीट में भी आपस में बड़ा फर्क है जी। लोग कहते हैं कि ये ज़्यादा बड़ा जागीरदार है, ये छोटा जागीरदार है, ये इससे छोटा जागीरदार, फर्क आना शुरू हो गया। अब यहाँ पे जो आइडिया आया वो उसके अंदर था, Marx and Engels wrote in Communist Manifesto, capitalism had created more massive and more classical productive force and then have all the preceding generation uh, together. वो आगे भी बयान करते हैं कैपिटलिज्म की फॉर्मेशन के ऊपर। इसके अंदर हम पहले ज़रा डिस्कस कर लेते हैं। मार्क्स एंड एंजल्स जो है उन्होंने कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो लेकर आए। बेसिकली वो मैनिफेस्टो ये कहता था कि आप सरमायादारियत लेंगे, आपकी मार्केट जब फोर्स सारी आप ही की होगी तो हम छोटे वाले लोग कैसे से डेवलप करेंगे। तो हमारी जब मार्केट से नहीं होगी तो हम पूरी जिंदगी एम्प्लॉय रह जाएंगे, मजदूर रह जाएंगे, और फिर आप हमारा वेज रेट आप तय करेंगे। फिर कई दफ़ा मजदूरी हमें नहीं मिलेगी तो हम कहाँ पे बनाएंगे। फिर वर्कर यूनियन का कॉन्सेप्ट शुरू किया, वर्कर्स आपस में इकट्ठे हो गए, सरमायादार के खिलाफ हो गए, फैक्ट्रियां बंद होना शुरू हो गई, रील्स रूल्स और रेगुलेशन के खिलाफ बात करना शुरू हो गई। उसके बाद एक और आइडिया आया जिसके अंदर मार्क्स साहब ने दास कैपिटल लिखी। दास कैपिटल के अंदर बेसिकली उन्होंने आइडियोलॉजी लिखी कि ये सारा कुछ जो है ये फ्री मार्केट को देना, मार्केट डिसाइड करना या मार्केट को डिसीजन देना, इससे बेहतर है कि हम स्टेट को क्यों ना आइडिया दे दें और स्टेट ये तय करे कि एम्प्लॉयर को कितना मिलना है और एम्प्लॉय को कितना मिलना है। मैं यहाँ पर अपनी बात को, गुफ्तगू को रोकता हूँ और आगे चलेंगे, लेकिन ये डिसीजन जो है ना ये भी टेक्निकली ठीक नहीं था। लेकिन दास कैपिटल के अंदर जो उनके इकोनॉमिक लाइंस थे, जो उनकी इकोनॉमिक वेरिएबल थे, जो उन्होंने फॉर्मुलेशन डिज़ाइन की थी जिसके तहत अच्छे रिजल्ट्स मिल सकते थे, और अगर नेशनलाइज के नेशनलाइजेशन के अंडर भी रहते और पब्लिक प्राइवेट फर्म्स को बेहतरी तरीके से उनके मुताबिक चलाया जाता तो ये इतनी रिएक्टिव कम्युनिज्म ना बनती। इसलिए कम्युनिज्म जो है वो पूरी दुनिया में फ्लॉप हुई और अभी सिर्फ और सिर्फ आपको कम्युनिज्म के जो बेहतर चंक्स मिलते हैं, जो कम्युनिज्म एग्जैक्ट नहीं है, जो सोशलिज्म भी एग्जैक्ट नहीं है। कहा जाता है कि मार्क्सिज्म या मार्क्सिस्ट आइडियोलॉजी को वो फॉलो करते हैं, लेकिन चाइना अब तक कामयाब हो चुका, लेकिन चाइना के अलावा कोई हमें जो है वो और एग्जाम्पल या प्रेसिडेंट नहीं मिलता। हम आगे देखते हैं जी। Modern capitalism society in term used to describe the type of capitalist society in which the capitalist class of new elite and old elite concerned with the maximizing their wealth secure a political system that serves and protects their interests, leading to the development of the wage earning class. That's what I told you earlier. ये सारी की सारी बात मैंने दोबारा से आपको एक स्टेटमेंट के तौर पे कह दी। वही बात कि एलीट और ओल्ड एलीट या न्यू एलीट ये आपस के अंदर ये क्लासिफिकेशन आ गई, यानी आप ही की ज़मीनें, आपकी ज़राअत।
आपका सब कुछ, आप ही की सियासत, आप ही का रूल्स एंड रेगुलेशन, ये दो परसेंट जो है वो राज करेंगे, बाकी सब के सब उन रूल्स को फॉलो करेंगे। ये कैपिटलिस्ट क्लास डेवलप हुई जिसके बारे में मैंने आपको अर्ज कर दिया। अब हम इसको परसाइसली ये समझते हैं कि कैपिटलिज्म जो है वो एक हद तक, एक अरसा तक तो ठीक रही, लेकिन आइडियाज़ इसके ठीक हैं, लेकिन जब ये रुथलेस कैपिटलिज्म की तरफ गई, फाशिस्ट कैपिटलिज्म की तरफ गई, तो गरीब का, मजदूर का, किसान का हक खाने लग गई, कार्टल बनाने लग गए, और इनका सिर्फ और सिर्फ फाशिस्ट जो है प्रॉफिट मोटिव, फाशिस्ट फाशिस्ट मोटिव्स या फाशिस्ट प्रॉफिट मोटिव्स की तरफ जब ये चले गए तो ये capitalism, modern capitalism post modern era के अंदर खतरनाक हो गई। हम इस पर बात करेंगे नेक्स्ट सेशन में। Thank you very much.